Hello everyone and welcome to educaptain. So यार English का पेपर टाइम पे खत्म करना अपने में बहुत बड़ा चैलेंज है। आज वाले वीडियो के अंदर किस Section को कितना समय देना है, कौन सा Section पहले अटेम्प्ट करना है, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। जब भी मैं बच्चों के साथ ये स्ट्रैटेजी शेयर करता हूँ ना, बच्चों का फीडबैक रहा है कि सर 10 मिनट पेपर वापस से रीचेक करने तक के लिए मिल गए। लास्ट ईयर बच्चों के 80 में से 80 दिलवाए थे, इस साल फिर से पूरी तैयारी करके आपके साथ आया हूँ। ऐसा मटेरियल दूंगा आप लोगों को, मजा आ जाएगा। इसी के साथ आपकी CUET की प्रिपरेशन भी इसी चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट हो रही होगी। तो बिना समय वेस्ट किए यार देखो, सबसे बड़ी चीज जो आप लोगों को मिथ आपके दिमाग में है कि English का पेपर करने के लिए आपको 180 मिनट ही मिलते हैं, ऐसा नहीं है। आपको 15 मिनट्स जो आपकी रीडिंग के मिलते हैं, अगर आपने उसको बेस्ट यूटिलाइज कर लिया ना, मैं कह रहा हूं आपके जैसा पेपर कोई लिख के नहीं आएगा। टोटल मार्क्स हमारे 80 है, तो अगर कायदे से देखोगे तो एक मार्क के लिए हमारे पास 2 मिनट होने चाहिए। मतलब कि हमारा ज-, हर जब भी दूसरा मिनट कंप्लीट हो रहा होगा हमारी झोली के अंदर एक मार्क आ जाना चाहिए। लेकिन हमारे पास जो है हमें 10 मिनट चेकिंग के लिए निकालने हैं, वो स्ट्रैटेजी आज मैं आप लोगों के साथ साझा करने वाला हूँ। तो यार देखो, सबसे पहले मैं कौन सा Section स्टार्ट करता हूँ, मैं जो पर्सनली आपको रिकमेंड करता हूँ, देखो आपकी पर्सनल चॉइसेस भी हो सकती है, बट मैं जो रिकमेंड करता हूँ हमेशा बोलता हूँ कि बेटा आप अपना Section सी से स्टार्ट करो। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा Section है जिसके अंदर हमें कुछ बाहर से इधर उधर सोचना नहीं है। चैप्टर्स हमारे कंठस्थ प्रिपेयर आपके होने चाहिए मेरे भाई। अगर आपके चैप्टर्स प्रिपेयर नहीं है ना, इसके अंदर आप स्कोर अच्छा नहीं कर पाओगे। और इसको अच्छा बनाने के लिए मैं आप लोगों को बता दूं भाई, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक लिंक डलवा रहा हूं। ये सारे ही चैप्टर्स जो है ना बिल्कुल कायदे से सजे हुए हैं, और इसके अंदर चैप्टर्स की अगर आप एक्सप्लेनेशन देखोगे ना मेरे भाई, इस तरीके से आपको समझाए हुए चैप्टर के एनसीईआरटी का एग्जैक्ट जो है ना वो पेज रख के लाइन टू लाइन आपको समझाई हुई है। आपके इस Section के अंदर एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं जो कि 16 मार्क्स होल्ड करते हैं। और मैंने बच्चों को देखा जो कि फ्री के मार्क्स होते हैं, बच्चों की गड़बड़ हो रखी होती है। क्यों? क्योंकि आप एनिमेशन वीडियोस देखते हो, तो एनिमेशन वीडियोस जो है एंड डेज के अंदर मेरे भाई रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से कर लेना, बट अभी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करके जरूर जाओ, नहीं तो 80 में से 80 नहीं आ पाते हैं। ठीक है, वापस से आ जाओ। Then उसके बाद मैं आपका जो है Section ए जो कि आपका रीडिंग वाला अनसीन पैसेज वाला होता है वो आपको रिकमेंड करता हूं। क्यों करता हूं? क्योंकि एक्चुअल में इसके अंदर कुछ ऐसा डेटा पॉइंट आ जाता है मेरे भाई, कुछ ऐसे कंक्लूजन्स आ जाते हैं जो कि हम राइटिंग Section के अंदर, हमारे आर्टिकल्स के अंदर, ठीक है, हमारी रिपोर्ट राइटिंग के अंदर, नोटिस के अंदर हम बिल्कुल डेटा तक यूज कर लेते हैं, बड़ी ईजी से हमारा जो है पेपर हो जाता है। तो ये एक अप्रोच आपकी होनी चाहिए। अब कैसे यूज करना है आ जाओ पूरी बातों को बहुत कायदे से समझाता हूँ मेरे भाई। सबसे पहले जो हमारा रीडिंग टाइम है, देखो हमें 15 मिनट मिलता है, ठीक है। अगर आप उसके अंदर 20 मिनट भी लगा दे रहे हो ना, कोई दिक्कत नहीं। जो रणनीति मैं देने वाला हूँ ये 5 मिनट एक्स्ट्रा आगे आपके बहुत समय बचा देगा। कैसे? हमने भाई रीडिंग टाइम हमारा शुरू हुआ सवा दस बजे हमें पेपर मिलता है। हो सकता है देखो डिफरेंट स्टेट के अंदर पेपर किसी दूसरे टाइम पे भी स्टार्ट हो सकता है, बट आइडियली हमारा पेपर जो है साढ़े दस बजे स्टार्ट होता है, सवा दस बजे क्वेश्चन पेपर हमारे हाथ में लग जाता है, हमें रीडिंग टाइम मिल जाता है। करेक्ट है, ये वाली बात है। अच्छा जी, अब हम क्या करूंगा, जैसे ही मेरे पास English का पेपर मेरे पास हाथ में आएगा ना, मैं ना लेफ्ट देखूंगा ना राइट देखूंगा, कहाँ होगा Section C. Section C के अंदर मैं क्वेश्चंस को मार्क करना शुरू करूंगा। कैसे मार्क करना शुरू करूंगा भाई, हमारा Section C जो है ना वो सातवें नंबर से स्टार्ट होता है। मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, अगर आप लोगों को नहीं पता ना, ये हमारा BluePrint है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डलवा रहा हूँ। ये वीडियो के अंदर मैंने प्रॉपर पूरा समझाया हुआ है कि पेपर का पैटर्न फिक्स है। भाई अगर आप Section C पर आओगे ना, सातवें नंबर पे एक एक्सट्रैक्ट टाइप Flamingo का क्वेश्चन आना है, जो कि छह क्वेश्चन होंगे आप लोगों के, एक एक मार्क का क्वेश्चन होगा, तो वह एग्जैक्ट इसी टाइप का आएगा। तो आप लोगों को ये क्लैरिटी होनी चाहिए। मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर वो वीडियो डलवा रहा हूँ, देखना उसको जाके भाई साहब, मजा आ जाएगा आप लोगों को। लेकिन ये होंगे कितने, दो एक्सट्रैक्ट होंगे, दो में से कोई एक करना है। तो रीडिंग टाइम के अंदर आपको ये सेलेक्ट करना है, बस पेपर पे प्यारा सा पेंसिल से सर्कल मारना है कि हाँ मैं ये एक्सट्रैक्ट करने वाला हूँ, ये मुझे ज़्यादा आता है अच्छे से, इसके ज़्यादा क्वेश्चन मुझे बढ़िया से आते हैं। Then उसके बाद सेम विद क्वेश्चन नंबर आठ, ये भी आपका प्रोज आएगा जो कि Vistas का होगा, दो में से कोई एक सेलेक्ट करना, आपको कायदे से उसको सर्कल मार्क कर लेना। दो आपका नौवां क्वेश्चन होगा, वो भी प्रोज का आपका एक्सट्रैक्ट होगा, Flamingo का होगा, उसमें भी आपको दो में से एक एक्सट्रैक्ट जो है वो फाइनल करना है। तो ये फाइनलाइजेशन का काम आप रीडिंग टाइम में करोगे। कितना समय लगेगा भाई, मुश्किल से दो से तीन मिनट लगेंगे। और वो दो से तीन मिनट पता है कब लगेंगे, जब आपके जो चैप्टर्स हैं ना वो बिल्कुल कंठस्थ, और कंठस्थ तभी होंगे जब लाइन बाय लाइन पढ़ाई करोगे। Then उसके बाद हमारा दसवां क्वेश्चन है ना भाई, दो मार्क के क्वेश्चन आते हैं जो कि छह में से हमें पांच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं जो कि दस मार्क्स के हमारे रहने वाले हैं। अब उन छह क्वेश्चन में से पांच कौन से क्वेश्चन आप करने वाले हो, उनको सर्कल मार्क करो। और ये जो मैं कह रहा हूँ ना भाई Section C से स्टार्ट करने के लिए, वो इसीलिए कह रहा हूँ, Section C जब आप पेपर पे लिखोगे, कायदे से सजा सजा के जब चीज़ें बढ़ोगे ना मेरे भाई, आपकी प्रेजेंटेशन इतनी अच्छी आएगी यार। देखो एग्जामिनर पेपर जब चेक करने बैठता ना, उसका दिल जीतना होता हमें स्टार्टिंग के तीन से चार पेजेस के अंदर। आपने साफ सुथरा लिख के उसका दिल जीत लिया ना, वो आगे पता नहीं कितनी गलतियां होंगी जो कि उसके नोटिस में भी नहीं आएगी। तो हमें एग्जामिनर को बहुत ईज फील कराना है, हमें ऐसा मतलब पेपर के अंदर मोती बरसाने, बिल्कुल समझ रहे हो। तो भाई आगे आ जाओ अब यहाँ पे। Then उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारा ग्यारहवां जो क्वेश्चन आएगा ये भी दो मार्क का क्वेश्चन होता है, जो कि तीन में से हमें कोई दो क्वेश्चन करने होते हैं, चार नंबर का क्वेश्चन होता है, तो हम इसको भी सिलेक्ट कर लेंगे। और then उसके बाद बारहवां और जो तेरहवां क्वेश्चन है, ये हमारे लॉन्ग आंसर क्वेश्चन होते हैं, इसके हमें क्या करना है। देखो अब यहाँ पे ध्यान से समझना, यहाँ पे ग्यारहवें क्वेश्चन तक हमें लगभग लगभग कितना टाइम लगेगा यार। देखो अगर मैं पूरा देखो दस मिनट लगेंगे, क्वेश्चन सेलेक्ट ही तो करने हैं, हमें कोई लिखना तो है नहीं। अब उसके बाद हमारे पास जो दस मिनट बचेंगे, उस दस मिनट के अंदर आपको दो काम करने हैं। दो काम क्या, सबसे पहला काम जो होगा वो होगा आपका वैल्यू पॉइंट्स का। और ये क्या है, ये आपकी रफ शीट के लिए बता रहा हूं मैं। रफ शीट में आप बारहवां क्वेश्चन आपने लिखा, बारहवां क्वेश्चन के वैल्यू पॉइंट्स, मतलब कि ये कि पाँच नंबर का आएगा, ये आपका ना सिचुएशनल क्वेश्चन आता है। मान लो इंडिगो चैप्टर आपका दे दिया कि अगर आप उस समय गांधी जी की तरह आ, होते, गांधी जी की जगह होते तो आप क्या करते, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। तो आप उसके अंदर वैल्यू पॉइंट्स लिख दो कि भाई चार पांच मैंने सिर्फ वन वर्ड दो वर्ड ऐसे करके तीन चार वर्ड जो है अपने वैल्यू पॉइंट्स लिख दे कि हाँ जब मैं आंसर की फ्रेमिंग करूंगा ना तो मैं इस इस डायरेक्शन के अंदर चलूंगा, ठीक है। सिमिलरली क्या करना, अपने तेरहवें क्वेश्चन की भी वैल्यू पॉइंट्स यहाँ पे लिख देना, ठीक है। मैं क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, क्वेश्चन के वैल्यू पॉइंट्स ऐड करने के लिए कह रहा हूँ। सेम उसी टाइम के अंदर आपको क्या करना है भाई, ये जो आपकी रफ शीट होगी इसके अंदर जो सेक्शन बी होगा ना बेटा, ये जो आपका सेक्शन बी होगा इसके अंदर जो भी आपका नोटिस आया है, जो भी एडवर्टीजमेंट आई है, लेटर आया है, लेटर टू एडिटर आया है, आर्टिकल राइटिंग आई है, रिपोर्ट राइटिंग आई है, इनके टॉपिक्स लिख लेना। बस पढ़ के इनको इनके टॉपिक्स लिख लेना कि अच्छा ये टॉपिक आया, बस लिख देना नोटिस इस पे आया है, दो तीन वर्ड्स हो सकते हैं वो, ठीक है, आर्टिकल इस टॉपिक पे आया, इस, इस पे, बस इसको लिख के रखना, ठीक है। बहुत क्लैरिटी मिलेगी आपको, मतलब बिल्कुल मजा आ जाएगा कि आपके ब्रेन को ना पता चल जाएगा भाई बीस से पच्चीस मिनट के अंदर क्या करना है क्या नहीं करना। अभी रीडिंग सेक्शन के बारे में मैं सोच भी नहीं रहा हूँ। अब क्या करना है भाई, हमारा कायदे से दस बज के पैंतीस मिनट हो रहे होंगे, हम अपना पेपर स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले मैं अपने एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन छह नंबर वाले जो है करना शुरू करूंगा। टिक विक सब कुछ हो रहा है कि ज़्यादा टाइम उसके अंदर लगता नहीं, क्यों? क्योंकि उसके अंदर हमारे क्वेश्चन मैक्सिमम एमसीक्यूज होते हैं, फिलअप्स होते हैं, चूज द एक्सट्रैक्ट होता है, बोल देता है कि भाई ये वाली बात एक्सट्रैक्ट में किस लाइन के अंदर कही है, वो लाइन उठा के लिखने सीधा। ज़्यादा टाइम इस समय थोड़ी ना लगता है इसके अंदर। हमारे Poetic Devices होते हैं भाई, अगर Poetic Devices आपने नहीं पढ़े पढ़ लो, चैनल के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना के डाल चुका हूँ, इतने डेप्थ के अंदर किसी ने नहीं पढ़ा होंगे Poetic Devices। देन उसके बाद ये देखो भाई छः चार दस सोलह मार्क्स, सोलह मार्क्स की लड़ाई जो है वो कायदे से तीस मिनट के अंदर हमारी कंप्लीट होनी चाहिए। लेकिन आप लोग के चैप्टर्स अगर तैयार होंगे ना बहुत अच्छे से तो पच्चीस मिनट में भी कर ले जाओगे। कोशिश करना इसके अंदर पच्चीस मिनट का ही समय रहे। और इनफैक्ट अभी जब आप आगे अपने सैम्पल पेपर्स दोगे तो ये रणनीति अपना के देखना, टाइमर को साथ रखना, बिल्कुल आप बिल्कुल तीन घंटे जो है ना अपनी ऑन टिप्स ले आओगे कि इस, इस समय पे मैं ये वाला टाइम, इस टाइप के क्वेश्चन में मुझे लगना ही लगना है, समझ रहे हो। देन उसके बाद आगे आ जाओ, ग्यारह बज के पाँच मिनट जैसे हमारे पास होंगे। अब हम अपने जो है भाई जो हमारे दो मार्क्स वाले क्वेश्चन है जो कि छः में से कोई पाँच करने हैं, Flamingo का जो कि प्रोज और पोएम्स का मिक्स क्वेश्चन हमारे पास रहेंगे वो हम शुरू करेंगे। और देन उसके बाद हम अपना ग्यारहवां क्वेश्चन जो कि अगेन दो नंबर के होंगे हमारे विस्तास के, जो कि हमें दो क्वेश्चन करने तीन में से, वो हम अपना शुरू करेंगे। ये हमारा जो है वह टोटल चौदह मार्क्स की जो है जंग है, लेकिन ये चौदह मार्क्स जो है इसके अंदर हमें जो है टोटल कायदे से अट्ठाईस मिनट्स लगने चाहिए, लेकिन ये काम भी आपका पच्चीस मिनट के अंदर निपट जाएगा। एक चीज़ ध्यान रखना, बच्चे जो है इसके अंदर एक्स्ट्रा समय इसलिए लगा देते हैं क्योंकि बच्चों को क्या होता है कि भाई ये जो वर्ड लिमिट हमें दी हो ना चालीस से पचास मिनट की, एक बात बताओ आप सौ वर्ड पे पहुंच रहे हो, आप एक सौ बीस वर्ड पे पहुंच रहे हो, आपको दो नंबर के क्वेश्चन में छह नंबर थोड़ी मिल जाएँगे। तो भाई वो गलती बेवकूफ़ी क्यों कर रहे हो? यहाँ पे हमें पता है चालीस से पचास वर्ड के अंदर निपटाना, तो हो सकता है कि मैं साठ वर्ड में पहुँच जाऊँ, हो सकता है मैं सत्तर वर्ड पे पहुँच जाऊँ, इससे ऊपर मत जाओ। इससे ऊपर जाओगे तो अपने लिए कुआँ खोद रहे हो। क्यों? क्योंकि अगर मान लो आगे की लाइन में कोई स्पेलिंग एरर हो गया, कोई ग्रामेटिकल एरर हो गया, गई भैंस पानी में, यहाँ पे सीधा स्पेलिंग खत्म होते हैं आप लोगों के आधे मार्क्स एग्जामिनर काट लेगा, क्यों मौका दे रहे हो? तो आंसर की फ्रेमिंग ही इस तरीके से करो ना कि भाई अपने चालीस से पचास वर्ड मैक्सिमम साठ वर्ड के अंदर निपट जाए, तो आप समय पे भी चीजें कर पाओगे। ये बात खासा ख्याल रखनी है भाई। देन उसके बाद आगे आ जाओ भाई ग्यारह बज के इकतीस मिनट। देखो भाई यहाँ पे अपना जो है ये टोटल पच्चीस मिनट लगा है, ग्यारह बज के इकतीस मिनट पे अब हम हमारा क्या करेंगे, अभी देखना कायदे से साढ़े दस बजे हमारा पेपर शुरू होता है, एक घंटा हो गया लेकिन एक सेक्शन कंप्लीट नहीं किया अभी हमने। क्यों? क्योंकि रीडिंग टाइम के अंदर जो हमने समय लगाया ना भाई, वो लगा थोड़ा एक्स्ट्रा जरूर दिया, बट अभी जो उसका आउटपुट निकलेगा ना मजा आ जाएगा। देखो भाई ग्यारह बज के इकतीस मिनट में हमारे लॉन्ग आंसर्स हम शुरू कर रहे हैं लिखना। क्यों कह रहा हूँ कि इन आंसर्स को पहले लिखो? मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि पेपर में जब हम बैठते हैं ना, और मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या लिखवा देते, इसके वैल्यू पॉइंट्स लिखवा देते, उस समय हमारी एनर्जी इतनी पीक लेवल पे होती है कि माइंड में ना थॉट्स आ रहे होते हैं कि हाँ ये कर दूँगा मैं, वो कर दूँगा मैं, ऐसा मैं वैसा, लेकिन जैसी नोटिस वोटिस लिखते लिखते घिसते घिसते जाते ना मेरे भाई, वो पूरी एनर्जी डाउन हो जाती है, एक, एक दिमाग जो होता है ना एग्जॉस्ट हो जाता है। इसलिए वैल्यू पॉइंट्स पहले ही लिखवा दिए थे आप लोगों को। अब ये वैल्यू पॉइंट जो है अपनी रफ शीट को सामने रखना कि अच्छा अच्छा ये ये पॉइंटर से थोड़ा सा एक बार इसके अंदर एक दो मिनट का हैक और देना कि हाँ मेरे आंसर की फ्रेमिंग ऐसी होगी, ऐसी होगी, ऐसी होगी, ऐसी होगी, और कायदे से यू करके लिखना शुरू कर देना। ध्यान रखना कि यहाँ पे जो आपकी वर्ड लिमिट है एक सौ बीस से डेढ़ सौ वर्ड्स होनी चाहिए। हो सकता है कि आप इसके अंदर एक सौ सत्तर वर्ड्स तक भी पहुंचो, एक सौ अस्सी वर्ड्स तक भी पहुंचो, कोई आफत नहीं है, but again you have to make sure कोई ग्रामेटिकल एरर नहीं हो रहा है, कोई स्पेलिंग एरर नहीं हो रहा है, तो ही आना, वरना भाई इतना इतना लोड मत लेना, ठीक है। अब ये पांच नंबर का जो क्वेश्चन है हमारा, ये flamingo प्रोज या फिर पोएम का हो सकता है, सिचुएशनल बेस्ड होता है। अगेन तेरहवें नंबर पे भी हमारी सेम ही अप्रोच रहेगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अभी जो दस मार्क्स हैं, दस मार्क्स के लिए हमें कायदे से सिर्फ पंद्रह मिनट ही लगने चाहिए। अब आप बोलोगे कि भैया दस मार्क्स के लिए तो हमें पंद्रह मिनट बोलोगे, आपको तो बीस मिनट देना चाहिए। हे मेरे भाई, आपने जो है अपना रीडिंग टाइम के अंदर क्या वैल्यू पॉइंट्स के अंदर एक्स्ट्रा टाइम नहीं लिया क्या? तो वहाँ पे कंपनसेट करो ना। यहाँ पे हमारा एक्चुअल में जो दस मिनट हमने रीडिंग टाइम के अंदर दिया है वो भी तो ऐड हो ही रहा है, समझे। तो ये पंद्रह मिनट जो है ना भाई, ये इतना ही समय होना चाहिए। ध्यान रखना ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट तक सेक्शन सी आपका कंप्लीट हो जाए, या कोशिश करना ग्यारह बज के पचास मिनट तक सेक्शन सी कंप्लीट हो जाए। क्यों? सबसे बड़ा सेक्शन है भाई ये, और यही वो सेक्शन है जो कि छूटता है। नहीं तो पता है क्या होता है, रीडिंग जो आपका कॉम्प्रिहेंशन होता है ना, वो तो जल्दी जल्दी लास्ट के एंड टाइम पे भी फटाफट फटाफट कर देते हो, क्योंकि एक वर्ड होते हैं, एक एक वर्ड लिखना होता है। और मैं आपको एक बात बताऊं भाई, अगर छूट रहा होता ना तो इधर उधर भी थोड़ी मुंडी चला के चीज़ें हो जाती है, ठीक है। ये बात वैसे बोलने की नहीं, करना बिल्कुल भी नहीं चाहिए, बट जो है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ भाई, ठीक है। आगे देखो, उसके बाद क्या है हमारा सेक्शन ए, हमारा रीडिंग। देखो हमारा सेक्शन सी खत्म हुआ, सेक्शन ए पे आऊँगा। अब मैं क्या करूँगा, इसके अंदर हमारी बेस्ट अप्रोच क्या होगी भाई, राइटिंग सेक्शन की रफ शीट हमारे दिमाग में है कि हाँ भाई मेरे पास इस इसके ऊपर जो है नोटिस राइटिंग, आर्टिकल राइटिंग आ रखा है। अब मैं क्या करूँगा, अपने रीडिंग जब जैसी मैं कॉम्प्रिहेंशन स्टार्ट करूँगा, मैं कॉम्प्रिहेंशन में ऐसे नहीं पैसेज पढ़ रहा हूँ ये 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 नहीं, मैं सबसे पहले रफ शीट का इस्तेमाल कर रहा हूँ। रफ शीट के अंदर मैं क्या करूँगा, जो भी मेरा पैसेज है, जो भी क्वेश्चन है, आइडियली, अरे कहाँ गया, हाँ, उसके सिर्फ क्वेश्चन के कीवर्ड्स क्या लिखूंगा, उस क्वेश्चन के कीवर्ड्स लिखूंगा, कटाकट कटाकट कटाकट। अगर मेरे पास छः क्वेश्चन आए हुए, दस क्वेश्चन आए हुए, उनके सबके एक एक दो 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 कीवर्ड्स मैं यहाँ पे जो है वो लिख दूंगा। एक दो कीवर्ड्स जैसी मैं लिखूंगा, अब मैं क्या करूंगा, पैसेज पे आऊंगा, पैसेज को थॉरोली पढ़ना शुरू करूंगा, लाइन बाय लाइन पढ़ना शुरू करूंगा, बिल्कुल इत्मीनान से पढ़ना शुरू करूंगा। अगर मैंने देखा कि भाई ये पैसेज मेरा मान लो चल रहा है, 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 मैंने ये चीज़ नोटिस कर ली कि भाई मान लो स्टार्टिंग की दूसरी लाइन के अंदर, स्टार्टिंग की दूसरी लाइन के अंदर मुझे पैसेज के सातवें क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है, तो मैं तुरंत उसके आगे पीछे की लाइन को और कायदे से पढ़ के उसका आंसर वहीं पे कर दूंगा। ये एक बेस्ट अप्रोच है आपके अनसीन पैसेज सॉल्व करने की। नहीं पता, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक डलवा रहा हूं कैसे अनसीन पैसेज को सॉल्व करना है। बोल साचे दरबार की जय। आगे आ जाओ भाई। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप बारह नंबर का जो है अपना आरसी सॉल्व करोगे, देन दस नंबर का हमारा दूसरा आरसी जो है आना चाहिए। देखो आप कायदे से हो क्या रहा है, हमने सेक्शन सी जो है सातवें क्वेश्चन से शुरू करा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, बिल्कुल सजा के आंसर कर दिया। उसके बाद नए पेज से सेक्शन ए हमने हेडिंग लगाई, उसके सारे आंसर्स हमने शुरू कर दिए। देन उसके बाद हमारा जो क्वेश्चन नंबर टू है उसके सारे आंसर करने शुरू कर दिए। ये हमारे जो क्वेश्चन के टाइप होंगे, हमारे वन वर्ड भी होंगे, एमसीक्यू भी होंगे, शॉर्ट आंसर भी होंगे। इसके अंदर हमें पैसेज के टाइटल की फ्रेमिंग भी करनी पड़ेगी। तो ये पूरा जो बाईस मार्क्स का खेल है, इसको करने के लिए हमें आराम से चालीस मिनट इसके अंदर लगेगा। ठीक है, चालीस, अड़तीस से चालीस मिनट आपके अंदर इसके अंदर लगेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आपने ग्यारह फोर्टी एट पे एक सेक्शन शुरू करा, बारह बज के अट्ठाईस मिनट या मान लो साढ़े बारह बजे हमारा जो है ये सेक्शन निपट जाएगा। तो मान लो अब हमारे पास बिल्कुल कायदे से एक घंटा बचा और हमारे पास सेक्शन क्या बचा है, सेक्शन सी। अब हमने जो है ये चीज़ यूटिलाइज करनी है, ये चीज़ सोचना है, दिमाग पे जोर देना है कि जो भी मेरे पास राइटिंग सेक्शन के अंदर आया है, क्या मैं रीडिंग सेक्शन का कोई डेटा पॉइंट वहां पे यूज कर सकता हूं? क्योंकि जैसे आपने डेटा पॉइंट डालोगे ना, एग्जामिनर की छाती चौड़ी हो जाएगी अभी आप लोगों को लेके कि यार क्या बंदा है भाई, डेटा पॉइंट लिख रखा है, क्या कंक्लूजन लिख रखा है। ये एक बेस्ट चीज़ होती है। अब उसके बाद भाई क्या करना, हमारे पास क्या क्या चीज़ें, देखो कायदे से आपने सेक्शन बी जो है वो लिखा, उसके बाद आप नोटिस लिख रहे हो, ओए होए भाई मैं कह रहा हूँ इन इन सारी चीज़ों के जो आपके वो है ना फॉर्मेट्स, ऐसे निचोड़ के दिमाग में जाओ कि उसके अंदर तो गलती होनी नहीं चाहिए। क्योंकि एग्जामिनर जैसी पेज आपका खोलता है ना सेक्शन वाला, वहां पे सबसे पहले एक चीज़ ये चीज़ देखता है कि भाई इसका फॉर्मेट ठीक है नहीं है। फॉर्मेट ठीक होगा ना उसको तसल्ली मिल जाती है कि ये बालक जो है पढ़ा लिखा बालक है, ये कोई ऐरा गैरा बालक नहीं है। फॉर्मेट कंटेस्ट कर लो, आपकी जो हल्के हल्की स्पेलिंग एरर्स भी होते हैं ना वो फिर एग्जामिनर के नोटिस में नहीं आती। तो भाई नोटिस प्रिपेयर करना, इनविटेशन प्रिपेयर करना, इनविटेशन हमारा फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों प्रिपेयर करना है। ध्यान रखना वो जो डेटा पॉइंट्स होते हैं, इनविटेशन आप दोनों ही प्रिपेयर करना बहुत कायदा से, क्योंकि जो डेटा पॉइंट्स होते हैं ना हमारे फॉर्मल के अंदर यूज हो जाते हैं, इनफॉर्मल के अंदर इतने नहीं होते, तो आप ये देख लोगे कि हाँ भाई मैं कंफर्टेबल किसके अंदर हूँ, ठीक है। देन उसके बाद हमारे पास जो है फॉर्मल लेटर आता है, एडवर्टीजमेंट आता है। एडवर्टीजमेंट अगर मैं देखूँ फॉर्मल लेटर से करने में कंपैरेटिवली थोड़ा सा ईजी होता है, ईजिली हो जाता है, इसके अंदर गलती के चांसेस थोड़े से कम होते हैं। यहाँ पर गलती के चांसेस थोड़े ज़्यादा होते हैं, क्यों? एक तो फॉर्मल लेटर है, दूसरी सबसे बड़ी बात इसके अंदर क्या है, इसके अंदर फॉर्मेट बहुत तगड़ा है। तो इसलिए मैं पर्सनली बोलता हूँ बच्चों को कि एडवर्टीजमेंट की तरफ जाओ, लेकिन आपकी तैयारी इसकी भी होनी चाहिए। मान लो कोई लेटर ऐसा आ गया कि आपका मन कर रहा है कि भाई इसी पे लिखूंगा, तो भाई इस पे लिख के आना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देन उसके बाद आर्टिकल रिपोर्ट राइटिंग में से हमें कोई एक चीज़ लिखनी पड़ती है, ये बात ध्यान रखना। पांचवें नंबर पे फॉर्मल लेटर या फिर एडवर्टीजमेंट में से एक करना होता है। चौथे नंबर पे इन्विटेशन में फॉर्मल इन्विटेशन या फिर इनफॉर्मल इन्विटेशन में से एक करना पड़ता है। तीसरे नंबर पे नोटिस ही है तो नोटिस ही करना पड़ेगा, समझ रहे हो। और यहाँ पे छठे नंबर पे आर्टिकल या फिर रिपोर्ट राइटिंग में से कोई एक करना चाहिए। कायदे से आप लोगों को जो है भाई इस पे 10 मिनट जो है एक चीज़ पे लगाना, आप लोगों की जो है वो चार चीज़ें हैं, 20 मिनट के अंदर जो है 20 से 25, आधा घंटा पौने घंटे के अंदर ये चीज़ निपट जाएगी, और बाकी का समय जो है वो पूरा आप कायदे से इस्तेमाल कर सकते हो अपने पेपर को चेक करने के लिए। ये एक बेस्ट अप्रोच है मेरे भाई। अगर मज़ा आ गया हो ना, कमेंट सेक्शन के अंदर प्यार बरसा देना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, सारी चीज़ों के लिंक कायदे से वहाँ पे डलवा रहा हूँ, आपको कहीं भागने दूंगा। पूरे चैनल के ऊपर इंग्लिश लैंग्वेज की, आपके बोर्ड की 22 फरवरी की पूरी तैयारी इस चैनल पे हो रही है। CUET की पूरी तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट इस चैनल पे हो रही है। बस आप जो है वो भाई पढ़ना शुरू कर दो। मिलता है इसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care. बाकी हाँ, जाते जाते यार देखो, अगर आप मुझसे पर्सनली भी कनेक्ट होना चाहते हो तो ये मेरा A R double E B H U P I I, ये मेरा इंस्टाग्राम है मेरे भाई, आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हो। Bye bye, take care.